नमस्कार शिक्षक साथियों, मेरा नाम है राजेश डी हजारे। आप देख रहे हैं RDH sir YouTube channel. आप सबका इस चैनल पर स्वागत है। साथियों, कुछ ही समय पहले RSK पोर्टल पर एक आज जो अपडेट आई है उसके संबंध में हमने एक जानकारी आपको इस चैनल पर एक वीडियो के माध्यम से दी हुई थी, जिसमें हम बताया था कि कक्षा छठवीं और सातवीं के वार्षिक मूल्यांकन के संदर्भ में एक छोटी सी जो अपडेट है वो RSK पोर्टल पर आई है। और इसके पोर्टल खोलने के बाद यहाँ पे जो है RSK की साइट खुल गई। ये देखिए, यहाँ पे हमको लॉगिन करना है। लॉगिन करते वक्त शिक्षक की लॉगिन आईडी से, जो स्कूल के शिक्षक है, शिक्षक की लॉगिन आईडी से जब हमने रजिस्टर करके दिखाया था मेरे स्वयं की आईडी से, तो जो ऑप्शन की हम बात कर रहे थे ऐड, छात्र को ऐड करने के संदर्भ में या छात्र की जो रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करने के संदर्भ में जो शो बटन या कुछ एक जो ऑप्शन आना चाहिए वो ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा था। ये देखिए, ये हो गया लॉगिन। डेस्कटॉप मोड ऑन किया हुआ है कंप्यूटर वाले, तो आपको ऐसा दिख रहा है। अगर मोबाइल पर आप देखेंगे तो ये सभी ऑप्शंस एक के नीचे एक दिखाई देंगे। तो यहाँ पे सिक्स्थ और सेवन्थ की एग्ज़ाम के संबंध में एक ऑप्शन है, ये देखिए, ये वाले ऑप्शन जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे student registration, add student, student tracker, student data sync with Shiksha portal and report registration status, इस तरीके के कुछ चार पांच मेनू आपको दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन और ऐड स्टूडेंट का अलग से न्यू लेवल के साथ में ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। इसके पहले की वीडियो में हमने आपको दिखाए भी थे कि जब हम ऐड स्टूडेंट पे क्लिक कर रहे थे तो यहाँ पे यूडाइस कोड तो अपने आप आ रहा था, समग्र आईडी जो है, समग्र आईडी एंटर करने का ऑप्शन आ रहा था और शो बटन जो है वो नहीं आ रही थी। और मैंने यहाँ ये भी कहा था कि समग्र आईडी दर्ज करने के बाद शो बटन आनी चाहिए, जब ये आएगी तब हम बताएंगे। शिक्षक के आईडी से भी ये सब ऑप्शन खुल रहे हैं, मतलब कि यह जो प्रोसेस है सिर्फ विकल्प आए थे, एक्टिव नहीं हुए थे, अब ये एक्टिव भी हो चुके हैं। अभी की जानकारी छठवीं सातवीं में जो भी छात्र पढ़ रहे हैं उनकी जानकारी आपकी RSK पोर्टल पर आ जाएगी। इस स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन ऑप्शन है, उस पर क्लिक करने के बाद यूडाइस कोड दिखता है। क्लास भी इसके पहले चयन होती थी, इसके पहले की वीडियो में आपने देखे होंगे, परंतु शो बटन नहीं दिखाई दे रही थी। अब यहाँ पे शो बटन आ चुकी है। आप छठवीं और सातवीं में जो भी छात्र दर्ज है उनकी जानकारी यहाँ पे देख भी सकते हैं। यहाँ पे एक छात्र अगर दर्ज है तो यहाँ पे छठवीं जैसे मैंने सिलेक्ट किया हूँ, शो बटन पे क्लिक करेंगे, शो बटन पे क्लिक करेंगे तो यह छात्रों की जो भी जानकारी है वो जानकारी फटाफट आ जाएगी। जब ये जानकारी आ जाएगी, यहाँ पे क्या क्या जानकारी दिखाई देती है मैं बता देता हूँ। सीरियल नंबर आपको दिखाई देगा, समग्र आईडी दिखाई देगी, अगर दर्ज है तो ऑब्वियसली वो तो दर्ज होगी ही। कक्षा हमने चयन की है तो कक्षा दिखाई देगी। एडमिशन नंबर, एडमिशन नंबर अगर आपने दर्ज किए होंगे पहले तो एडमिशन नंबर दिखाई देगा। स्टूडेंट का नाम, पापा पिता का नाम, माता का नाम और जो और जन्मतिथि, इतनी जानकारी पोर्टल पे अगर आपके पास ऑलरेडी अपडेटेड है तो ये देख सकते हो। ये पूरी जानकारी जो है वो आ, हमने प्रविष्टि की है तो वो दिख रही है। जो जानकारी साइट पर नहीं है वो जानकारी दिखाई नहीं देंगी। उसके बाद करना क्या है, छात्र के नाम के आगे इधर अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे एक्शन का एक ऑप्शन दिखाई देता है, जहाँ पे टिक मार्क दिखाई देती है। लेते हैं कोई छात्र का नाम यहाँ पे शो हो रहा है, परंतु अगर वो छात्र आपके स्कूल में पढ़ता नहीं है, टीसी लेकर चला गया है, तो आप उस छात्र को डिलीट भी कर सकते हैं रिमूव ऑप्शन में जाकर। अगर वो छात्र आपके स्कूल में अध्ययनरत है, सही जानकारी है, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, एक्शन बटन पे क्लिक करेंगे। एक्शन बटन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जानकारी दिखाई देती है। यहाँ पे जानकारी जो भी दिखाई देंगी आपको बस चेक करना है जानकारी सही है कि नहीं है। अगर जानकारी सही है तो फिर तो ओके है, अगर जानकारी गलत है तो उस जानकारी को आपको अपडेट कर देना है। समग्र आईडी तो सही होंगी तभी तो नाम आया है। फिर छात्र का नाम, उसकी जन्मतिथि, क्लास तो ठीक ही है, प्रवेश पंजी क्रमांक यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद सी डब्ल्यू एस एन की जानकारी, दिव्यांग है तो यस, नहीं तो नो सिलेक्ट करना है। अगर दिव्यांग है यस अगर सिलेक्ट करते हैं तो उसका दिव्यांगता का जो प्रकार है वो भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद छात्र का जेंडर सिलेक्ट करना है, कैटेगरी सिलेक्ट करनी, कैटेगरी तो अपने आप आ चुकी है, इसको बदलते भी नहीं आता, जो कि समग्र आईडी से लिंक्ड है। उसके बाद पिता का नाम आप संशोधन कर सकते हैं, माता का नाम संशोधन कर सकते हैं अगर गलत दर्ज है, स्पेलिंग मिस्टेक है तो। उसके बाद पिताजी का या पेरेंट्स का मोबाइल नंबर एंटर करना है। यहाँ पे मीडियम छात्रों का डालना है, मीडियम जो भी जिस भी छात्र का जिस भी मीडियम का छात्र है वो मीडियम यहाँ पे लिखना पड़ेगा, आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। और उसके बाद आते हैं विषय चयन पर। यहाँ पे विषय चयन में क्या करना है, फर्स्ट लैंग्वेज, सेकेंड लैंग्वेज मतलब प्रथम भाषा, द्वितीय भाषा, तृतीय भाषा, इतनी जानकारी दर्ज करनी है। प्रथम भाषा अगर हम हिंदी चयन करते हैं, मान लेते हैं उदाहरण, अगर मैं हिंदी चयन करूं तो द्वितीय भाषा में अंग्रेजी अपने आप आ जाता है। उसके बाद तृतीय भाषा में जो भी भाषा होगी वो सिलेक्ट करना पड़ेगा, जैसे संस्कृत अगर सिलेक्ट करते हैं अन्य ऑप्शन अपने आप आ जाएंगे, जैसे कि पहला प्रथम सब्जेक्ट गणित, द्वितीय विषय विज्ञान, तृतीय विषय सामाजिक विज्ञान। अगर आप इसको बदलना चाहें तो बदल भी सकते हो, परंतु ये लगभग लगभग कंपलसरी विषय है करके ये जानकारियाँ अपने आप आ रही है। उसके बाद अगर आपकी जानकारी पूरी प्रविष्टि सही अगर भरे हो तो Verify बटन पर क्लिक करना है। Verify मैं एक बार क्लिक कर रहा हूँ, पर मैं हालांकि Verify करूँगा नहीं। अब ये अब मेरे यहाँ Verify क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने बहुत सारी जानकारियाँ भरी ही नहीं है। अगर आपने पूरी प्रविष्टियाँ कर दी है और उसके बाद अगर आप Verify बटन पे क्लिक करते हैं तो एक पॉपअप आता है कि आपने जो प्रविष्टियाँ की है वो सही है करके सत्यापन का। अगर आप उसमें यस करते हो तो सत्यापन हो जाएगा, छात्र Verify हो जाएगा, उसके विषय दिखने लगेंगे। और अगर आ, मान लेते हैं कि अगर आपने कोई उस जानकारी गलत है, कुछ संशोधन और करना है, तो फिर से नो करके बैक जाकर आप फिर से इसी पेज पर आके संशोधन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लोज करूंगा। एक छात्र को मैंने Verify किया हुआ था, अपने किसी छात्र की जानकारी अपडेट कर दिए होंगे तो वो देखिए ये ग्रीन कलर में वो हाईलाइट हो जाता है, जैसे कि ये हो चुका है। आ, ये देखिए ये हो चुका है क्योंकि हमने इसको Verify कर ली है। अगर मान लो कोई वेरीफाइड है तो वो डिलीट नहीं किया जा सकता। अगर आपने किसी छात्र को Verify किए हो तो डिलीट या रिमूव का ऑप्शन नहीं है। रिमूव का ऑप्शन नहीं है, इसका मतलब है कि ये छात्र आपके स्कूल में है, पढ़ रहा है इस सत्र में, वो कंफर्म है, आप उसको सत्यापित कर चुके हैं, पर फिर भी यहाँ पे जो एक्शन बटन दिख रही है इसका मतलब है कि इसके विषयों का चयन आपने नहीं किया, तो विषयों का चयन करना पड़ेगा। और जानकारी अगर कुछ स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह करेक्ट करनी है तो बस छात्र की जानकारी यहाँ पे अपडेट करनी है और विषयों जो भी है उसको छः विषय उसका चयन करना है और Verify बटन पे क्लिक करना है, तो ये ग्रीन मार्क आ जाएगा। रिपोर्ट ऑप्शन में जब हम जाएंगे तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट होता है, डिस्ट्रिक्ट में हम चयन करेंगे, जैसे कि हमारा बालाघाट है, बालाघाट, इधर ब्लॉक और इधर ये आ चुका है। इसको ये शो बटन पे आएंगे। शो बटन पे आने के बाद ये देखिए स्कूलों के नाम आ गए हमारे जेएसके में जितनी भी है, और पूरी जानकारी यार रेड है क्योंकि सभी की जानकारी अपडेटेड नहीं है। मेरे स्कूल की अगर मैं जानकारी दर्ज करूँ तो हमारे स्कूल में कक्षा चौपन, कक्षा छठवीं में चौवन दर्ज छात्र दर्ज है, जिसमें से एक छात्र की जानकारी मैं रजिस्टर कर चुका हूँ। आप मैंने मैंने दिखाया भी ग्रीन कलर, तो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट में एक दिखा रहा है, कितने रजिस्टर्ड हुए तो एक रजिस्टर्ड हुआ है वो भी यहाँ पे दिखा रहा है, और कितना प्रतिशत हुआ है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप यहाँ पे जानकारी ट्रैक या रिपोर्ट भी उसका देख सकते हैं। तो अभी छात्र के रजिस्ट्रेशन के संबंध में यह जानकारी आई है, परंतु अंक प्रविष्ट करने का ऑप्शन अभी भी खुला नहीं है। जब ये खुल जाएगा तब उस पर भी हम एक अलग से वीडियो बना देंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षकों तक तो शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद। Thank you so much.